हेलो स्टूडेंट्स, फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे क्लास class Of pawan में। तो bsc 2nd year वाले स्टूडेंट के लिए फिजिक्स पर ये वीडियो लेके आए हैं। फिजिक्स का फर्स्ट पेपर का वीडियो है ये bilaspur university वाले स्टूडेंट के लिए। तो यहाँ पे देखिए आपका यूनिट फर्स्ट का ए है, जहाँ पे हमको बताना है कार्नो प्रमेय के बारे में। ठीक है, तो कार्नो प्रमेय होता क्या है, देखिए कि दो तापों के मध्य कार्य करने वाला इंजन उन्हीं तापों के मध्य कार्यरत उत्क्रमणीय इंजन से अधिक दक्ष नहीं हो सकता है। ठीक है, तो ये है आपका कार्नो प्रमेय और उसी के अनुसार हमको यहाँ पे देखिए ये पूरा एक्सप्लेनेशन है उसका। फिर इसके बाद है आपका पहला का बी है, ताप का परम मापक्रम क्या है समझाइए। ठीक है, तो ये है ताप का परम मापक्रम, कार्नो इंजन से ही रिलेटेड है ये, पूरा नोट कीजिएगा इसको। ठीक है, यहाँ तक। फिर इसके बाद है आपका यूनिट नंबर टू, जहाँ पे मैक्सवेल के ऊष्मागतिक संबंधों का निगमन करना है हमको। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आंतरिक ऊर्जा में मैक्सवेल का जो प्रथम संबंध है, ठीक है, यहाँ पे देखिए D U equal to T del D S minus P D V, ये प्रथम एवं द्वितीय नियम से हमको प्राप्त होता है। ठीक है, इसी के अनुसार हम क्या करते हैं यहाँ पे देखिए प्रूव करते हैं D T upon del T upon del V S N minus del P upon del S V V के सापेक्ष। ठीक है, ये क्या है मैक्सवेल का प्रथम समीकरण है। फिर द्वितीय समीकरण में हम हेल्महोल्ट्ज लेके चलते हैं। ठीक है ना, इस तरीके से ये सिद्ध होता है। फिर तृतीय समीकरण में हम क्या करते हैं, किसी ऊष्मागतिक निकाय के एंथैल्पी का मान लेके चलते हैं, तो इस तरह से तृतीय हमको मिलता है। और यहाँ पे चतुर्थ जो समीकरण है मैक्सवेल का, ठीक है, इसमें भी हम क्या करते हैं गिब्स फलन का यूज़ करते हैं और इस तरीके से हमको चारों समीकरण प्राप्त हो जाता है। फिर इसके बाद आते हैं हम यूनिट नंबर थ्री पे, जहाँ पे है देखिए स्पेक्ट्रमी रेखाओं के डॉपलर विस्तीकरण से क्या तात्पर्य है, इसकी व्याख्या कीजिए कि स्पेक्ट्रमी रेखा की अर्ध चौड़ाई के लिए एक व्यंजक भी क्या कीजिए, निगमित कीजिए। ठीक है, तो ये है देखिए डॉपलर का यूनिट थ्री का है ये, तो ये पूरा नोट कीजिएगा आप यहाँ से। ठीक है, यहाँ तक पूरा कंप्लीट आपको नोट करना है। फिर इसके बाद है आपका यूनिट फोर में पूर्व प्रायिकता की समानता का सिद्धांत क्या है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए P I is equal to इसमें अधिगम्य सूक्ष्म अवस्थाओं की संख्या, सूक्ष्म अवस्थाओं की कुल संख्या, इसका जो अनुपात है ना, यही पूर्व प्रायिकता की समानता के सिद्धांत है। और यहाँ पे देखिए इसी के आधारित एक प्रमेय का की उत्पत्ति की गई है, उसको प्रूव किया गया है।
यहाँ तक, ठीक है। फिर इसके बाद अगला है ऊर्जा समविभाजन नियम लिखिए, सांख्यिकी द्वारा इसका निगमन कीजिए। ऊर्जा का किस तरीके से समविभाजन होता है, इंपॉर्टेंट है बहुत, ये अधिकतर ये पूछा ही जाता है, ठीक है। तो यहाँ तक ये है, ये नोट करना है। फिर इसके बाद है आपका मैक्सवेल, ये यूनिट फाइव है, मैक्सवेल बोल्ट्जमैन सांख्यिकी की मूल अभिकल्पनाएं लिखिए, मैक्सवेल बोल्ट्जमैन सांख्यिकी वितरण नियम, इसके बारे में लिखना है, ठीक है। तो ये है पूरा कंप्लीट, नोट करते जाइएगा इसको। तो ये होता है हमारा कंप्लीट। तो I hope video आपको अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और इसे अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिएगा। जितना आप सपोर्ट करोगे, आगे हम फाइनल ईयर में जब आप पहुंचोगे तो उससे रिलेटेड वीडियोस अपलोड करेंगे जो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो इसी के साथ मैं मिलता हूं एक नए टॉपिक में नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।